Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे से Gulab Jamun. Gulab Jamun बनाना बहुत ही आसान है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरे channel को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं रेसिपी को। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी को गर्म कर लिया है। घी है अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें एक कटोरी डाल लेते हैं गेहूँ का आटा। यहाँ हमने एक छोटी सी कटोरी का यूज़ किया है यहाँ पे। और ये वही आटा है जिससे कि हम रोटियाँ बनाते हैं और इसे हम चलाते हुए अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम को हमें यहाँ पे लो पे ही रखना है ताकि जो आटा है वो अच्छी तरह से भुन जाए। और तेज़ आंच में अगर आप इसे पकाएंगे तो आटा जो है वो जल सकता है। तो इसीलिए धीमे धीमे आंच में इसे लगातार चलाते हुए इसे हम पका लेते हैं। तो इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। आटे को हमने करीब 10 मिनट तक के लिए चलाते हुए इस तरह से रोस्ट कर लिया है। आप देख सकते हैं इसका कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। यहाँ पे हम चाशनी बनाने के लिए एक कप चीनी ले लेते हैं और इसमें हम पानी डाल लेंगे। हमने यहाँ पे एक कप और वन फोर्थ कप पानी यूज़ किया है। और अब हम गैस को ऑन कर लेंगे। इस चाशनी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, कोई तार वाली चाशनी हमें इसमें नहीं बनानी है, बस हल्का चिपचिपा चाशनी हम इसमें बना के तैयार करेंगे। फ्लेवर के लिए हमने यहाँ पे इलायची डाल ली है और थोड़ा सा केसर के धागे डाल लिए हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो चीनी है वो अच्छी तरह से इसमें घुल चुकी है और चीनी घुल जाने के बाद हमने इसे दो मिनट के लिए पका लिया है। बहुत ज़्यादा इसे हम नहीं पकाएंगे। और आप देख सकते हैं जो हमारी चाशनी है वो थोड़ी चिपचिपी सी बन के तैयार हो गई है। तो ये हमारी चाशनी बन चुकी है। आटा हमने जो भून के रखा था वो अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। इसमें हमने वन फोर टीस्पून इलायची का पाउडर डाल लिया है और इसमें हम एक चम्मच घी डाल लेते हैं और इन सबको अच्छी तरह से हम हाथ से मिला लेंगे। तो इस तरह से मसलते हुए अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसका डो बना करके तैयार कर लेंगे। तो इसे हम बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं बनाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हमें बना लेना है। अगर आपका डो बहुत ही ज़्यादा सख्त होगा तो जब हम इसे, अ, बॉल्स बनाएंगे तो वो बॉल्स जो है वो थोड़ा क्रैक हो रहेंगे, वो थोड़ा सा फटते रहेंगे। तो इसीलिए बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हमें बनाना है जिससे कि जो हमारे बॉल्स रहे वो बहुत ही चिकने से बन के तैयार हो। तो यह हमारा यहाँ पे डो बन के तैयार हो चुका है। तो इसमें से छोटा पोर्शन हम ले लेते हैं और इसका बॉल्स बना लेते हैं। तो इसे पहले हल्का सा हम प्रेस करते हुए और इसे इस तरह से शेप दे देते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ये बॉल्स जो है वो बन के तैयार हो जाते हैं। तो इसी तरह से हम बाकी के भी Gulab Jamun के बॉल बना करके तैयार कर लेते हैं। और आप ध्यान रखें कि इसमें कोई भी क्रैक्स ना हो। बहुत ही स्मूथ सा ये बन जाता है। ये देखिए इसमें कोई भी क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही स्मूथ सा ये बन के तैयार हुआ है। तो इसे फ्राई करने के लिए हमने ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, ऑयल को हम यहाँ पे मीडियम गर्म कर लेते हैं ताकि जो बॉल्स है वो बहुत ही अच्छी तरह से पक जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, तो इसमें हम Gulab Jamun को फ्राई कर लेते हैं। तो एक बार में जितने आएंगे उतने ही Gulab Jamun इसमें डालेंगे और जब ये हल्का से पक जाएंगे तभी हम इसे पलटेंगे। अभी ये कच्चे हैं तो इसे अभी नहीं पलटेंगे। तो ये एक तरफ से थोड़े पकने लगे हैं तो इसे हम बीच-बीच में पलट लेते हैं और बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमने फ्राई कर लेना है। तो ये मीडियम फ्लेम पे हमने इसे अच्छी तरह से पका लिया है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे और बाहर से ये सिक जाते हैं। तो मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से हमने ब्राउन कर लिया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और इन Gulab Jamun को हम चाशनी में डाल देंगे और इसी तरह से हम बाकी के भी Gulab Jamun को फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं ये कितने सुंदर दिख रहे हैं देखने में, ये देखिए। और हमने सारे Gulab Jamun को फ्राई करके चाशनी में डाल लिया है और चाशनी को हम फिर से गर्म कर लेते हैं। और चाशनी में हम थोड़ा सा बॉयल आने देंगे क्योंकि ये आटे के Gulab Jamun हैं, तो इसमें थोड़ा सा हम बॉयल आने देंगे ताकि जो चाशनी है वो अंदर तक अच्छी तरह से चले जाए। तो ये आप देख सकते हैं इसमें अब बॉयल आने लगा है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे आधे घंटे के लिए रख देते हैं। आधे से एक घंटे के बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं Gulab Jamun ने चाशनी को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है और ये बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स हम इसे एक काट करके देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारे Gulab Jamun जो है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा जूसी बन के तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये आटे से बनने वाले Gulab Jamun की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे channel को सब्सक्राइब करके घंटी बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then, bye bye.